नमस्कार, आदाब, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClickin का डेली राउंड-अप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। भारत में राजनीतिक अधिकारों और नागरिक स्वतंत्रताओं की बिगड़ी स्थिति, रिपोर्ट। मजदूर अधिकार एक्टिविस्ट शिव कुमार को मिली बेल। Bhima Koregaon प्रकरण, न्यायालय ने नवलखा की अर्जी पर एनआईए से मांगा जवाब। हमारी चौथी और आखिरी खबर कोरोना अपडेट, देश में पिछले 24 घंटों में 17,425 नए मामले। हमारी पहली खबर में हम बात करेंगे अमेरिकी संस्था Freedom House की, जिसकी रिपोर्ट में फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2021 में भारत अपने स्थान से खिसक कर नीचे आ गया है। रिपोर्ट में भारत को अब आज़ाद की जगह आंशिक रूप से आज़ाद माना गया है। रिपोर्ट में कहा गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शासनकाल में राजनीतिक अधिकारों और नागरिक स्वतंत्रताओं की स्थिति बिगड़ी है। आइए देखते हैं इस मामले में क्या कहना है वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह का।
देश में लोकतंत्र और अभिव्यक्ति की आज़ादी पर हमले इतने जगजाहिर, इतने खुलकर हो रहे हैं कि शायद बहुत कम लोगों को हैरानी हुई होगी जब अमेरिका की एक संस्था Freedom House की नई रिपोर्ट freedom in the world 2021 जारी हुई और इसमें भारत की स्थिति बेहद खराब दर्ज की गई। यहाँ पर इस रिपोर्ट में भारत को आंशिक रूप से फ्री मुक्त बताया गया और इसमें कहा गया है, मैं इस रिपोर्ट से ही कोट कर रही हूँ, Indian political rights and civil liberties have been eroding since Narendra Modi became Prime Minister in 2014. His Hindu nationalist government has presided over increased pressure on human rights organizations, rising intimidation of academics and journalists, and the spate of bigoted attacks, including lynching aimed at Muslim. यह रिपोर्ट का एक छोटा सा हिस्सा है जो मैंने आपके साथ साझा किया। इस रिपोर्ट में बहुत विस्तार में बताया गया है कि किस तरह से कोरोना काल में मुसलमानों को निशाने पे लिया गया, किस तरह से जो कोरोना काल में लॉकडाउन लगाया गया भारत में, उससे लाखों प्रवासी लोगों पर जो माइग्रेशन हुआ, जो भीषण प्रभाव पड़ा, उसका क्या हिसाब था। तमाम चीज़ों का जिक्र है, कश्मीर भी यहाँ पर है। और इस रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत में जो हमले हैं वो बहुत तीखे हमले हैं। ऐसा नहीं है कि इस रिपोर्ट ने सिर्फ भारत को ही निशाने पर लिया। इस रिपोर्ट ने अमेरिका को भी निशाने पर लिया है और उसने बताया है इस रिपोर्ट में कि किस तरह से अमेरिका में जिस समय ट्रंप का शासन था, वहां पर हमला अभिव्यक्ति की आज़ादी पर था, वहां पर किस तरह से विरोधी स्वरों पर सीधे-सीधे निशाना साधा गया था। इस बात का भी उल्लेख किया गया है कि चुनाव हारने के बाद किस तरह से ट्रंप प्रशासन हार मानने को तैयार नहीं था और इसके लिए क्या-क्या वह पैतरे कर रहा था। बहुत तीखी आलोचना अमेरिका पर भी है। फिलहाल भारत की बात करें तो भारत 5 पायदान नीचे खिसका है और निश्चित तौर पर जो लोग भारत में रह रहे हैं, हम सब जानते हैं कि यह खिसकना आखिर क्यों हुआ है। भारत में जो अभिव्यक्ति की आज़ादी है, जो सच बोलने की आज़ादी है, उस पर हमले जितने तीखे हो रहे हैं, शायद उतनी ही बड़ी तादाद में इस हमले से लड़ने के लिए लोग तैयार हो रहे हैं। लोग हिम्मत कहीं भी हारते दिख नहीं रहे।
मजदूर अधिकार कार्यकर्ता शिव कुमार को आज सोनीपत डिस्ट्रिक्ट हरियाणा के एक स्थानीय कोर्ट से उनके खिलाफ चल रहे तीनों मुकदमों में बेल मिल गई है। बीते दिन 3 मार्च को ही उन्हें दो केसेस में बेल मिली थी और आज तीसरे केस में बेल के बाद उनकी जमानत का रास्ता साफ हो गया है। शिव कुमार मजदूर अधिकार संगठन के अध्यक्ष हैं और उन्हें 16 जनवरी को Nodeep Kaur की गिरफ्तारी के कुछ दिन बाद गिरफ्तार किया गया था। कुंडली औद्योगिक क्षेत्र के कारखानों के श्रमिक के कथित उत्पीड़न के खिलाफ उनके विरोध के बाद शिव कुमार को और Nodeep Kaur को दोनों को गिरफ्तार किया गया था। पुलिस ने दोनों को 12 जनवरी की घटना के संबंध में दर्ज तीन एफआईआर में नामजद किया था, जिसमें हत्या का प्रयास, चोरी और जबरन वसूल, वसूली शामिल थे। आर्टिकल 14 वेबसाइट की रिपोर्ट के अनुसार कुमार को पुलिस कस्टडी में टॉर्चर का सामना करना पड़ा। रिपोर्ट में उल्लेख किया गया है कि डॉक्टरों की एक टीम ने रिकॉर्ड पर साक्ष्य रखते हैं कहा कि उन्हें कई फ्रैक्चर्स आए और पुलिस रिमांड में उनके साथ मानसिक और शारीरिक रूप से दुर्व्यवहार किया गया। उच्चतम न्यायालय ने कथित एल्गार परिषद माओवादी संबंध मामले में सामाजिक कार्यकर्ता Gautam Navlakha की जमानत अर्जी पर बुधवार को राष्ट्रीय जांच एजेंसी से जवाब मांगा। न्यायमूर्ति यूयू ललित की अगुवाई वाली पीठ ने नवलखा की अर्जी पर जांच एजेंसी को नोटिस जारी किया। नवलखा ने बंबई उच्च न्यायालय के आदेश के विरुद्ध शीर्ष अदालत में अपील दायर की थी। उच्च न्यायालय ने 8 फरवरी को उनकी जमानत अर्जी खारिज कर दी थी। पीठ ने नवलखा के वकील कपिल सिब्बल की बातें संक्षेप में सुनी एवं एनआईए से मार्च 15 तक जवाब मांगा।
पुलिस के अनुसार कुछ कार्यकर्ताओं ने 31 दिसंबर 2017 को पुणे में एल्गार परिषद की बैठक में कथित रूप से उत्तेजक और भड़काऊ भाषण दिया था, जिससे अगले दिन जिले के कोरेगांव भीमा में हिंसा भड़की थी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार यानी 4 मार्च को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 17,425 नए मामले सामने आए हैं और सत्तासी मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच कोरोना से पीड़ित 14,071 मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश में कुल मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ ग्यारह लाख छप्पन हजार छह सौ सत्तर हो गई है, जिनमें से संक्रमण के कारण अब तक एक लाख छप्पन हजार आठ सौ अस्सी मरीजों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित एक करोड़ आठ लाख चौबीस हजार छियासठ मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर एक लाख सत्तर हजार एक सौ छब्बीस हो गई है। आज के डेली राउंड-अप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारे हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।